अस्सलाम everyone, welcome back to my channel. क्या हाल चाल है जी आप सबका? आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह जी आ, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और अभी जनाब अबाया मैंने पहन लिया आज है फ्राइडे का दिन और अभी जो है ना सारा दिन मेरा गुजर गया, मैंने कोई व्लॉग शूट नहीं किया। हालांकि आज काफ़ी कुछ जो है ना वो शूट करने को था, लेकिन बस तबीयत जो है ना वो नहीं इतनी ज़्यादा अभी ठीक मतलब कि किसी टाइम अच्छी भली हो जाती है और किसी टाइम जो है ना वो तबीयत इतनी ज़्यादा नहीं सेट रहती। तो आज जो है ना मैं आपको वैसे बता देती हूँ, सेफ़ जो है ना ये मैं इस कमरे में ले इस तरह थोड़ी सी ना इस रूम की भी सेटिंग चेंज की है और साथ वाले रूम की भी थोड़ी सी जो है ना वो चेंज की है। बच्चों ने उधर अपना रख लिया है जो एलईडी है, तो बच्चे वहाँ पे जो है ना वो बैठ के कार्टून्स देख रहे हैं। मैं यहाँ पे रेडी हो गई हूँ जाने को क्लिनिक, क्योंकि आपको पता है कि लास्ट वीडियो में जिस तरह मैंने बताया था कि कोविड टेस्ट का जो है ना वो मैं सैंपल दे के आई हुई हूँ, जिसकी कि रिपोर्ट अभी मुझे आज जाके ले लेनी भी है और मतलब डॉक्टर को भी दिखा के तो उनसे पूछना है कि रिपोर्ट में क्या आया है। और आज के ऑर्डर्स जो हैं वो भी मैं अभी आपको चल के बाहर जो है ना वो दिखाती हूँ डिवाइस पे। तो साथ साथ जो है ना वो ऑर्डर्स चल रहे हैं। मैंने फिर रेस्टोरेंट जो है ना वो अपना क्लोज़ नहीं था किया क्योंकि ऑर्डर इतने ज़्यादा नहीं अभी होते। आज जो है ना ये चार आर्डर मुझे आए हैं, ये दो सुबह आए थे और दो इकट्ठे ही आए थे थोड़े से ना गैप पे। और कल का भी आपको दिखाया था, दो ही ऑर्डर थे कल। और अभी जो सीन है अभी ये मैं जाने से पहले इसको जो है ना अच्छा जी, तो ये व्लॉग जो है ना ये मैंने लास्ट जो अभी ये गुज़रा ना फ्राइडे उससे <laughs> स्टार्ट किया था मैंने। क्लिनिक में जाके, क्लिनिक में तब गई हूँ तो आगे क्लिनिक जो है वो क्लोज़ था। फ्राइडे को उन्होंने जो है ना वो ऑफ़ रख दिया था। फिर रात में हम लोगों ने बैठ के शामी कबाब बनाए, मसाला मैंने बना दिया था। तो फिर हस्बैंड के साथ मिल के जो है ना वो मैंने सारे शामी कबाब रेडी किए। और ये जो क्लिप अभी आप देख रहे हैं ये है जी संडे का क्लिप। सैटरडे को मैंने कोई व्लॉग शूट नहीं था किया, तो संडे वाले दिन फिर शाम में जब मैं ये आ, लगवाने गई थी ना ड्रिप, क्योंकि रिपोर्ट आ गई थी और वो रिपोर्ट्स जो हैं वो मेरी अच्छी आई थी, मतलब इतना ज़्यादा जो है ना उसमें इशू नहीं था। तो फिर डॉक्टर ने बोला था कि आप विनोफर लगवा सकती हैं, तो ये खैर मैंने लगवाई, लेकिन ये भी मुझे सूट नहीं थी कि इसका भी रिएक्शन हो गया था और काफ़ी इससे भी जो है ना तबीयत गड़बड़ हो गई थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर बाद में जो है ना डॉक्टर ने इंजेक्शन वगैरह कोई दिए और उससे जो है ना वो मेरी तबीयत संभल गई। तो ये भी खैर फिर लगी नहीं थी और मैं फिर घर आ गई। और ये जनाब उसके बाद नेक्स्ट डे का क्लिप स्टार्ट हो जाता है सुबह मॉर्निंग का, मंडे वाले दिन का ये क्लिप मेरा ना मैंने सुबह शूट किया था। सुबह भी मैंने क्लीनिंग पूरी तरह ख़त्म भी नहीं की और साथ ही जो है ना ये बाहर हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई थी।
मौसम जो है ना वो बड़ा प्यारा हो गया हुआ था मतलब कि सर्दी है अभी, ये नहीं कह सकते कि सर्दी ख़त्म हो गई है, सर्दी है अभी। अच्छी खासी जो है ना <laughs> मतलब धूप ना निकले तो दिन में भी ठंड लग, लगती है। तो खैर कंबल वगैरह मैंने बाहर बिछाए थे, वो मैं ले आई उतार के और आज जो है ना फ़ाइनल मुझे जो थोड़ी बहुत मेरी प्रिपरेशन रह गई थी ramzan की, मुझे आज वो सारी ख़त्म करनी है क्योंकि आज तो कंफर्म जो है ना वो मतलब कि ramzan का चाँद नज़र आ जाना है और कल का रोज़ा होना है। तो बस मैंने फिर ना चीज़ें वगैरह जो हैं वो सारी मंगवा ली थी। थोड़ा थोड़ा करके ना मैंने सुबह ही अर्ली मॉर्निंग जो है ये सारी चीज़ें स्टार्ट कर दी थी ताकि मैं थोड़ा थोड़ा करके ना ये सारा काम अपना ख़त्म कर लूँ। तबीयत जो है वो बस ठीक ही है और नहीं भी ठीक, लेकिन यह है कि ड्रिप जो है वो तो अब विनोफर नहीं लगवाऊँगी, ये है कि मेडिसिन से अपनी एच बी जो है ना उसको मैं कवर अप करूँगी, साथ में थोड़ी डाइट अच्छी लूँगी तो इन जल्दी वो मेरी हो जाएगी। तो बहरहाल आज की वीडियो जो है ना वो आप अभी से लाइक कर दें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ मैंने ये वीडियो बनाई थी, सारा दिन लगा के। आ, मतलब ये ना बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ वीडियो शूट भी हुई थी और उसके बाद ये वीडियो की एडिटिंग, वॉइस ओवर, इन सारी चीज़ों में भी अच्छा खासा मेरा टाइम गया था। तो यहाँ पे सब्ज़ियाँ कुछ मैंने मंगवाई थी क्योंकि मुझे आज बनानी है, क्या उसे कहते हैं समोसे मिनी समोसियाँ और रोल जो है ना हाँ वो भी मुझे थोड़े से करने थे, लेकिन मेरा बिल्कुल भी अच्छा एक्सपीरियंस नहीं गया। बाज़ार की जो समोसा पट्टी और रोल जो मिलता है ना, वो मैंने मंगवाई थी और वो अच्छा नहीं था। आगे चल के मैं आपको थोड़ा सा उसका दिखाऊँगी भी कि वो किस सेंस में अच्छा नहीं था। अभी फ़िलहाल यहाँ पे आलू वगैरह वॉश करेंगे और उसके बाद बाकी जो है ना वो सारा मैं आपको दिखाऊँगी कि मैंने किस तरह सारी अपनी जो है ना ये थोड़ी बहुत प्रिपरेशन करके रखी। सबसे पहले जो है ना वो मैं कटिंग वाला सारा काम अपना ख़त्म करूँगी क्योंकि मुझे स्प्रिंग रोल बनाने हैं जिसमें कि वेजिटेबल यूज़ होंगी। तो यहाँ पे सब्ज़ियाँ वगैरह सारी मैं काट लूँगी और उसके बाद हम लोग जो है ना इसको रेडी करेंगे।
अच्छा जी तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो है ना आपको बताती चलती हूँ। मुझे कल कमेंट में हर मुझे आ रहे थे मेरी पिछली वीडियोस पे और मेरी एक सब्सक्राइबर हैं, इन्होंने मुझे पर्सनल भी मैसेज किया था कि आप थोड़ा सा ना पैकिंग के हवाले से वीडियो बना दें कि ramzan में हम लोग जो है ये फ्रूट चाट, दही बल्ले और इस तरह की चीज़ें किस तरह पैक करके देंगे। सेकंड डील्स के बारे में भी ना आप वीडियो बनाइएगा। तो इन मैं बहुत जल्दी आप लोगों के साथ ramzan के हवाले से जो डील्स मैं लगाऊंगी वो भी आप लोग के साथ शेयर करूंगी। और पैकिंग की जहाँ तक रही बात तो इन इंशाअल्लाह ये फ़र्स्ट रोज़ा तो खैर आज हो गया है तो जैसे ही मतलब कि अफ़तार का जो व्लॉग मैं बनाऊंगी ना उसमें जो ऑर्डर्स आएंगे, जिस चीज़ के भी ऑर्डर्स आए वो मैं सारे आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि किस तरह मैं कौन कौन सी चीज़ को पैक करके दे रही हूँ। तो उससे यह है कि आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी, पता लग जाएगा कि हम लोगों ने किस तरह कौन सी चीज़ कैसे पैक करके देनी है। और रही डील्स की बात तो डील आप डिफरेंट जो है ना वो आइटम्स को एक साथ मिला के आप ramzan स्पेशल ऑफ़र्स के नाम से कैटेगरी एक बनाएं और उसमें आप आगे अपनी डील लगा लें, डील वन, डील टू, इस तरह करके आप उनका नाम रखें और उसके अंदर आप जो है ना वो अपना सारा बजट सेट करके तो उसमें आप दो समोसा, साथ में एक दही भल्ले की प्लेट और साथ में खजूरें, इस तरह ऐड करके आप एक प्रॉपर मतलब कि इफ़तार में जो जो चीज़ें होती हैं ना उनको मिला के तो आप सिंगल सर्विंग के मतलब कि एक एक बंदे के हिसाब से आप डील बना के तो आप उसको लगा सकती हैं। उससे ये है कि अगर कि <coughs> किसी को वो डील <coughs> डील आपकी सूटेबल लगती है तो वो आपसे फिर वो ऑर्डर कर लेगा। अदरवाइज़ आप ये सारी चीज़ें जो हैं वो सिंगल भी लगाएं कि अगर वो कोई बंदा जस्ट एक चीज़ मंगवाना चाह रहा है तो वो भी वो मंगवा सके। बहरहाल ये डील सारी मैं अपने ऑन कर लूँ एक दफ़ा तो मैं फिर इंशाअल्लाह ना आपको अपनी जो क्या उसे कहते हैं मेन्यू का सारा जो है ना वो मैं वीडियो रिकॉर्ड करके तो आपके साथ वो शेयर कर दूँगी, उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह आगे वीडियोस जो हैं वो बड़ी अच्छी और मज़ेदार आने वाली हैं, इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है जिस जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ताकि मेरी आने वाली वीडियोस जो हैं वो आपको बआसानी मिल सकें। और जिस जिसने वीडियो अभी तक लाइक नहीं ना की, बड़ी वही ज़्यादती वाली बात है, फटाफट से जो है ना वो वीडियो मेरी लाइक कर दो। <laughs> तो यहाँ पे सारी जो कटिंग है वो तकरीबन मेरी हो चुकी है। यहाँ पे आलू जो है वो मैं छील रही हूँ। मिनी जो समोसी है ना वो मैं आलू वाली बनाऊंगी। जो बड़े समोसों में आलू की जो फिलिंग मैं डालती हूँ ना वही सेम फिलिंग मैं यहाँ पे भी बना रही हूँ। तो वो मैं पहले ही अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, जिस जिसने देखनी है वो जाके देख सकता है। तो बस यहाँ पे इनको भी बॉयल होने के लिए रखेंगे और उसके बाद जो है ना अपना बाकी के काम करेंगे। तो यहाँ पे जनाब मटर लेके मैं आ गई हूँ रूम में, क्योंकि अब जो है ना खड़ा नहीं था हुआ जा रहा। तो मैंने सोचा चलो अंदर बैठ के तो ये मटर छील लेती हूँ, उतनी देर में हमारे आलू भी बॉयल हो जाएंगे और साथ में जो है वो चिकन भी हमारा बॉयल हो जाएगा। उतनी देर में हम लोग यहाँ पे मटर निकालते हैं। मटर सारे जो है ना वो हम लोगों ने छील लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे अपने लिए बनाया है स्ट्रॉबेरी शेक। अभी ये पीऊँगी क्योंकि अब जो है ना अपनी केयर भी करनी है साथ साथ मैंने। <laughs> तो आजकल जो है ना फुल ऑन हेल्दी फ़ूड मैं ले रही हूँ, जिससे कि मेरी जो एच बी है वो नॉर्मल हो जाए। तो बस अभी ये पीते हैं, आलू बॉयल हो चुके हैं, चिकन अभी हो रहा है। तो बाकी की प्रिपरेशन जो है वो फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पे जनाब ऑफ़ कैमरा भी मैंने काफ़ी कुछ जो है ना वो साथ अपना समेट लिया था, जैसे कि लहसुन अदरक मैंने छील के रख लिया था, धनिया भी बना के रख दिया था और यहाँ पे कुछ और मज़ीद जो चीज़ें आने वाली थी ना वो भी बच्चे आ गए थे तो उनसे फिर मैंने मंगवा ली थी। यहाँ पे सबसे पहले जो बेसन है ना उसको मैं परात में डाल के तो इसका प्री मिक्स बना के रख लूँगी। इतनी ज़्यादा आसानी हो जाती है ना ramzan में। मीन्स कि ये ज़रूरी नहीं कि अगर एक Home chef है तो वही ये सारा कुछ करके रखे तो फिर ही मतलब कि ठीक रहता है। आम हाउस वाइफ जो कि मतलब अपने घर के लिए भी अफ़तारी बना रही हैं ना <coughs> ramzan में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। ये अभी बेसन का मतलब कि सारे मिर्च मसाले जो हम लोग ने डालनी होती हैं वो एक ही दफ़ा ज़्यादा बेसन ले के उसमें डाल के आप रख दो तो फिर ramzan में फटाफट से बस पानी डाल के उसको मिक्स किया और चाहे उसके पकोड़े बनाएं, चाहे वो बेसन वाले आलू बनाएं, चाहे वो मसाला फ्राइज़ हो, कुछ भी हो, फटाफट से बन जाता है। बार बार जो है ना ये नमक मिर्च वाले सारे बॉक्सेस ओपन करके सारी चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो बस यही मैंने भी अपने लिए थोड़ी आसानी की इसमें जो है ना तकरीबन जो है ना वो आधा किलो से तीन पाव के करीब ये मैंने बेसन यहाँ पे ले लिया था और इसमें जितने भी स्पाइसेस हैं ना वो सारे मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लिए हैं। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हो तो आप ज़्यादा खा लो। मैं इतना ज़्यादा जो है ना ना कस्टमर्स को देती हूँ स्पाइसी खाना और ना ही मैं खुद अपने घर के लिए बनाती हूँ तो इसलिए मैंने नॉर्मल एक एक चम्मच के हिसाब से सारी चीज़ें जो है ना वो डाल ली है और चीज़ें इसमें मैंने नमक, पीसी मिर्च, <clears throat> कुटी हुई मिर्च, साथ में पिसा हुआ खुश्क धनिया, अजवाइन, थोड़ा सा ज़ीरा, साथ में काली मिर्च का पाउडर, ये सारी चीज़ें डाल के इसको बस अच्छे से मैं मिक्स करूँगी और मिक्स करके इसको वापस डिब्बे में भर के तो मैं रख दूँगी। फिर आगे जितने दिन भी ये मेरा चला, ये मैं चलाऊँगी तो बाकी मेरे पास दूसरा भी सिंपल बेसन भी पड़ा है, फिर उसका और बना के मैं रख लूँगी। तो इससे यह है कि काफ़ी ज़्यादा लाइफ जो है ना वो आसान हो जाती है। तो बस इसको भी अभी मिक्स करेंगे करके तो बॉक्स में भर के इसको मैं रख दूँगी। और जनाब उसके बाद जो है ना वो मैंने लहसुन अदरक यहाँ पे छील के रखा हुआ था। लहसुन अदरक बहुत ज़्यादा नहीं मैंने छीला, या आपके सामने थोड़ा सा ही है लहसुन और थोड़ा सा ही अदरक है, इसको मिक्स करके रख लूँगी क्योंकि इसको मैं फ्रीज़ नहीं करने वाली इसके क्यूब्स बना के, बल्कि इसको ऐसे ही बॉक्स में भर के तो मैं नीचे फ्रिज में रखूँगी। तो और इतना सा ये मैंने बनाया है कि ये तकरीबन मेरा जो है ना वो दस से पंद्रह दिन चल जाए और उसके बाद ये ख़त्म हो जाए और फिर मैं उसके बाद ये नया बनाऊँगी। बहुत ज़्यादा जब आप बना के रखते हो ना तो वो फिर फ्रिज में नहीं इतना ज़्यादा लंबा वो चलता, वो फ्रीज़र में चल जाता है मतलब कि अगर वो फ्रीज़ हो जाए तो। तो फ्रीज़ मैं आ, कर नहीं था करनी चाह रही थी, मैं कह रही थी कि ऐसे ही जो है ना नीचे फ्रिज में इसको मैं रख के तो यूज़ कर लूँगी, ऐसे मुझे ज़्यादा इजी लगता है। तो बस लहसुन अदरक को भी जो है ना ये मैंने छोटी जार में डाल के तो इसको पीस लिया, पीस के तो इसको भी मैं बॉक्स में भर के रख दूँगी, इससे भी बड़ी आसानी हो जाएगी। बस जी निकालो, डालो और खाना बना लो। कोई झंझट नहीं कि <coughs> लहसुन छीलो या अदरक छील लो, उसको कद्दूकश करो, ये वाले सारे मसले जो है ना ख़त्म हो जाते हैं। ये एक ही दफ़ा थोड़ा सा टाइम अगर आप निकाल के ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो है ना वो अपनी कर लो। उसके बाद जनाब यहाँ पे अब हम लोग अपने जो स्प्रिंग रोल हम लोगों ने बनाने हैं, उसकी मैं फिलिंग जो है वो रेडी करने लगी हूँ। वो थोड़ा सा मैं मेथड अपना भी आप लोग के साथ शेयर कर देती हूँ कि मैं किस तरह बनाती हूँ। वैसे तो सभी को जो है ना ये तकरीबन आते ही हैं, लेकिन मैं चलो अपना थोड़ा सा रिकॉर्ड मैंने कर लिया था कि मैं अपना मेथड शेयर करूँ। तो सबसे पहले इसमें एक टीस्पून के बराबर जो है ना वो मैंने सफ़ेद ज़ीरा डाल दिया था। हल्का सा वो जैसे ही पकना स्टार्ट हुआ तो इसमें मैंने थोड़ा सा वो जो लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने बनाया था ना, वो ऐड कर दिया। अब इसको भी थोड़ा सा पकाऊंगी और उसके बाद जो है ना वो एक छोटे साइज़ का मैंने छोटा या मीडियम आप साइज़ कह लें, उस साइज़ का मैंने प्याज यहाँ पे काट के रखा हुआ था, वो प्याज अंदर डालेंगे, प्याज को अच्छे से इसके साथ थोड़ा सा मिक्स करेंगे और उसके बाद जो है इसमें हम लोग चिकन ऐड कर देंगे। चिकन के साथ इसको अच्छे से पकाना और फिर जो सारी वेजिटेबल्स मैंने काटी थी जो कि रोल्स में डलती हैं वो सारी ऐड कर देनी है। और बस हमारा जो ये फिलिंग है ये बड़ी मज़ेदार सी हमारी रेडी हो जाएगी। आगे इसमें कुछ स्पाइसेस भी ऐड करने हैं, वो भी मैं आगे चल के आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। फ़िलहाल यहाँ पे ये मैंने चिकन जो है ना वो बॉयल करके अच्छे से श्रेड कर लिया था और इसमें ये श्रेड करते हुए जो है ना वो कितना बच्चों ने खा दिया था। बच्चों के सामने इस तरह के काम लेके बैठ जाओ ना तो फिर आधा तो जो समझो कि वो बच्चों के पेट में चला जाता है। तो ये है इसको डालेंगे और डाल के थोड़ा सा इसको भी मैं फ्राई करूँगी और फिर उसके बाद इसमें वेजिटेबल्स ऐड होंगी।
गाजर, शिमला मिर्च और बंद गोभी। तीनों सब्ज़ियाँ मैंने डाल दी हैं। आँच नीचे मेरी फुल हाई है मतलब कि इसको लो फ्लेम पे नहीं पकाना, ये पानी अपना छोड़ देगा। तो इसको हाई फ्लेम पे ही हम लोगों ने अच्छा सा जो है ना रोस्ट कर लेना ताकि इसका वो क्रंच जो है ना वो ना बिल्कुल ख़त्म हो। हल्का हल्का जो है ना इसमें मतलब फुल नहीं इसको पकाना है, अगर मैं शॉर्ट लफ्ज़ों में कहूँ तो। फुल नहीं इसको पकाना है, इसको बस ऐसे ही हल्का सा जो है ना हम लोगों ने भूनते जाना है। इसमें नमक और काली मिर्च मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाली है, आप लोग भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। और इसको डाल के अच्छे से हम लोग करेंगे मिक्स और उसके बाद इसमें आ, मैं डालूँगी सोया सॉस और साथ में वाइट विनेगर। तो यहाँ पे तीन टेबल स्पून के करीब जो है ना वो मैंने सोया सॉस डाला है और दो टेबल स्पून के बराबर जो है ना यहाँ पे मैंने वाइट विनेगर डाला है। तो इन चीज़ों को डाल के तो अच्छे से हम लोग इसको मिक्स करेंगे और ये आहिस्ता आहिस्ता ना कम होती जाएगी। जैसे जैसे थोड़ा सा ये <coughs> सॉफ्ट होने पे आएगी तो ये कम हो जाएगी। अच्छा सॉरी ये मुझे ना बार बार खांसी हो रही है, पता नहीं क्यों कल से थोड़ा खांसी भी जो है ना वो मुझे आ रही है। <coughs> अच्छा यहाँ मेरे मेरे पास ना चिकन पाउडर का पैकेट एक पड़ा था तो मैंने फिर थोड़ा सा चिकन पाउडर भी ऐड कर लिया। चिकन पाउडर से भी इतना आ, मतलब कि टेस्ट मज़े का हो जाता है और ख़ुशबू बड़ी अच्छी सी आती है। तो वो फिर मैंने चिकन पाउडर भी थोड़ा सा ऐड कर दिया था। बस इसके अलावा इसमें और कोई चीज़ नहीं जाएगी। इसको थोड़ी देर बस जो है ना वो आपने और फ्राई करना है और बस ये हमारी फिलिंग जो है ना वो बेहतरीन सी रेडी हो जाएगी। अच्छा जो रोल्स हैं उसकी फिलिंग मैंने बना के रख दिया उसके बाद यहाँ पे मैं मिनी समोसे के लिए जो वो आलू की फिलिंग है वो बनाऊँगी। उसकी मैंने रेसिपी रिकॉर्ड नहीं की क्योंकि मैं ऑलरेडी जब मैंने समोसा की रेसिपी शेयर की थी तो मैंने दी थी आपको। तो बस सेम वैसे ही तरीके से यहाँ पे मैंने आलू की फिलिंग भी रेडी कर ली है। और बस अब इन दोनों फिलिंग्स को ठंडा करेंगे और उसके बाद इनको फिल करना स्टार्ट कर देंगे। ये देखें, देखने में इतने मज़े की ये लग रही थी और मेरे बच्चे इसको भी ऐसे ही कच्चा खा <laughs> रहे थे, उनको इतने मज़े की ये लग रही थी। तो ये जनाब, ये मैंने रेडीमेड जो है ना बाज़ार से समोसा और रोल पट्टी मंगवा ली थी और ये इतनी कोई घटिया किस्म की समोसा और रोल पट्टी निकली थी ना कि मत पूछे। ये इसको जैसे ही दो तीन पट्टियाँ मैंने अलहदा की तो अंदर से जो है ना वो आधी आधी कटी पट्टियाँ निकली और वो भी उनको उतारते उतारते वो टूट रही थी। इतनी मतलब कि मैंने मुश्किल से ये सारी जो ये जो रोल कोई मेरा ख़याल है पंद्रह सोलह रोल बने थे टोटल, वो बड़ी मुश्किल से मैंने बनाए थे। और जो मिनी समोसा समोसा तो उसको खैर बोल ही नहीं ना सकते क्योंकि वो इतनी मिनी है कि वो समोसे, समोसी भी जो है ना जो बाज़ार से मिलती है वो शायद उससे बड़ी हो। वो इतनी मतलब छोटी छोटी बन रही थी और मुझे अब ये ramzan में दोबारा जो है ना ये घर पे ये सारी चीज़ें बनानी पड़ेगी क्योंकि ये तो बिल्कुल थोड़ी सी बनी थी। तो बस मैंने ऐसे ही मैंने कहा चलो बाज़ार से इस दफ़ा ट्राई करते हैं, लेकिन बिल्कुल भी अच्छा एक्सपीरियंस नहीं गया है।
खैर जैसे कैसे मैंने बड़ा ज़्यादा जो है ना यहाँ पे भी टाइम हमारा लगा। तो ये जो है ना फिर मैंने <laughs> जिस तरह से भी मतलब कि बनी औखी सौखी <laughs> मैंने इसको बना दिया, फिर वेस्ट नहीं मैंने किया। तो यही मैंने माइंड बनाया था कि ये हम लोग घर में यूज़ करेंगे और जो foodpanda के लिए मैं लगाऊंगी वो फिर मैं खुद घर में ये समोसा शीट्स बनाऊंगी और उसके फिर मैं समोसे भी बनाऊंगी और रोल भी बनाऊंगी। तो खैर यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी मेहनत। <laughs> मैं कितनी मुश्किल से इनको जो है ना वो कवर कर रही हूँ, लेकिन फिर भी ये देखें दूसरी साइड से जो है ना वो सारी खुल के टूट गई थी। इसको फिर मुझे अलहदा रखना पड़ा, ये नहीं थी फिर ना यूज़ में ही नहीं थी आई है। तो बस ऐसे जो है ना करते कराते ये हम लोगों ने, मैं थी और साथ में मतलब बच्चे भी मेरी हेल्प करवा रहे थे, तो हम सब ने मिल के तकरीबन जो है ना वो डेढ़ दो घंटा लगा के तो ये सारे जो रोल और समोसियाँ थी इनको फिल किया। तो फाइनली जनाब यहाँ पे जो है ना वो सारे रोल और समोसियाँ जो हैं वो मैं फ़िल करके तो ले आई थी वापस किचन में। अब मेरे पास ना ज़िप लॉक बैग नहीं थे, काफ़ी दिनों से मैं हस्बैंड को बोल रही थी, लेकिन वो भी अपनी बस शॉप पे बिज़ी होने की वजह से डेली भूल आते थे। तो फिर मैंने मेरे ना माइंड में ये जो पड़े हुए थे ना प्लास्टिक के बैग, ये आए तो मैंने सोचा चलो इन्हीं से जो है ना वो मैं आज काम चलाती हूँ। तो बस इसके अंदर मैंने छः छः जो है ना वो रोल डाल के आगे इसको स्टेपलर से पिन कर पिन अप कर दिया। तो ये भी बिल्कुल सेव हो जाएंगे, कोई इनका ख़राब होने का जो है ना वो ख़तरा नहीं होगा। तो फिर मैंने सारी अपनी चीज़ें जो है ना इन्हीं बैग्स में फ़िल करके तो इनको फ्रीज़ किया। तो बस यहाँ पे फ़ाइनल जो है ना वो स्टेप चल रहा था कि इन सब चीज़ों को बस अब मैं जो है ना वो फ्रीज़र में फ्रीज़ करने वाली थी। इमली की चटनी की रेसिपी मेरे से नहीं रिकॉर्ड हो पाई क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक भी गई थी और <clears throat> लेट भी मैं हो गई थी मतलब कि सारा दिन स्टिल मेरा ना इन सारे कामों में निकल गया था। और ये जब मैं ये पैक कर रही थी तो उस टाइम मगरिब का टाइम तकरीबन जो है ना वो होने वाला था। तो फिर मगरिब की नमाज़ वगैरह पढ़ी और उसके बाद फिर मैंने जल्दी से जो है ना इमली की चटनी बना दी, क्योंकि आपको पता है जब आप शूट कर रहे होते हो ना तो वो आपका एक घंटे का काम दो घंटे में होता है। क्योंकि साथ साथ रिकॉर्ड करना सारी चीज़ों को देखना कि प्रॉपर वीडियो बन रही है नहीं बन रही, बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में टाइम लग जाता है। तो इमली की चटनी की मैं रेसिपी नहीं आपको दे पाई और बस मैंने जो है ना वो फिर बाद में ऑफ़ कैमरा ही इमली की चटनी भी बना ली, वाइट चने जो मैंने भिगोए थे वो भी मैंने बॉईल करके उनको भी फ्रीज़ कर लिया था। और भी मतलब कि काफ़ी सारे छोटे छोटे काम थे जो कि मैंने रिकॉर्ड किए बगैर जो है ना वो ऑफ़ कैमरा सारे कर लिए थे। तो बहरहाल यहाँ पे जो थोड़ा बहुत मैंने जो रिकॉर्ड किया वो मैंने सारा आप लोगों के साथ शेयर किया। काफ़ी सारा आइडिया आपको मिल गया होगा कि क्या क्या चीज़ें जो है ना वो हम छोटी छोटी करके रख सकते हैं जिससे कि हमारा आगे ramzan में जो है ना काफ़ी ज़्यादा टाइम हमारा सेव हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जी करते हैं पैक और इनको रखते हैं फ्रीज़र में और दोबारा फिर से याद करवा रही हूँ, जिस जिसने वीडियो नहीं अभी तक लाइक की, वीडियो लाजमी आपने लाइक करनी है क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ बनाई गई है। तो एक लाइक तो जो है ना वो आप लोगों की तरफ़ से बनता है मेरे लिए एज़ अ गिफ्ट। तो आप सबने जो है ना वो मेरी वीडियो को लाजमी लाइक करना है। अच्छा जी तो सारा जो है ना वो फ्रीज़ करने वाला काम ख़त्म हो गया था। उसके बाद मेरे माइंड में आया कि प्याज जो है ना वो भी ऐसे पड़े हुए हैं। फिर मैंने जो जो प्याज मंगवाए थे, अब मुझे अंदाज़ा नहीं कि कितने प्याज थे, लेकिन जितने भी थे खैर मैंने इन सब प्याज़ों को भी जो है ना वो छील के तो ऐसे ही मतलब कि साबुत ही इनको अच्छे से छील के तो धो के खुश्क करके मैं जो है ना इनको भी फ्रिज में रख दूँगी। इससे भी मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है। एक तो ये जो गंद शंद ऊपर से छिलके उतरते हैं ना, ये एक ही दफ़ा आपका सारा गंद ख़त्म हो जाता है। बस छिला छिलाया प्याज निकाला और उसको काट के यूज़ कर लिया। तो ये भी मैंने अपने लिए थोड़ी सी आसानी कर ली कि मैंने ये जो है ना ये प्याज एक ही दफ़ा सारे जितने भी थे मेरे पास आए हुए, मैंने इनको छील के तो इनको भी फ्रिज में रख लिया। इनको फ्रीज़ नहीं मैंने किया क्योंकि फ्रीज़ जब हो जाता है ना, प्याज हो या लहसुन हो तो वो गलता नहीं इतनी जल्दी।
और इसलिए मैंने इनको फ्रीज़ नहीं किया, बल्कि ऐसे ही इनको जो है ना छीला, छील के अच्छे से वॉश किया, वॉश करके तो इनको बस मैं शॉपर में अच्छे से गिरा लगा के रख दूँगी। अगर आप एयर टाइट कोई डिब्बा लेंगे ढक्कन वाला, उसमें भी आप रख लें तो चल जाएगा, लेकिन मेरी फ्रिज है छोटी तो इसमें और काफ़ी सारा सामान था, तो इसलिए मैंने जो है ना जगह कम होने की वजह से इसको एक शॉपर में अच्छे से गिरा लगा के रखा है ताकि इसकी स्मेल जो है ना प्याज़ों की वो दूसरी चीज़ों में ना आ जाए। तो इस तरह अगर गिरा लगा के अच्छे से टाइट करके आप शॉपर को रख देंगे तो फिर इसकी स्मेल भी दूसरी चीज़ों में नहीं जाएगी और बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। जब दिल करेगा बस निकाला एक प्याज और यूज़ कर लिया। बाकी ये मटर थोड़े रह गए थे, इनको भी मैंने इसी तरह शॉपर में डाल के आगे से पिन अप किया और इनको भी मैं फ्रीज़ कर दूँगी। और अल्हम्दुलिल्लाह जी फ़ाइनल ये देखें मेरी सारी जो मैंने मतलब कि प्रिपरेशन करनी थी ना ramzan की छोटी छोटी चीज़ों की, वो सारी मेरी कंप्लीट हो चुकी है। पालक जो है वो भी मैंने आ, काट के धो के अच्छे से मट्टी वगैरह इसकी निकाल के ना तो ये बड़ा बाउल भर के मैंने फ्रीज़ कर दी हुई है, क्योंकि आगे ramzan में पकोड़े वगैरह भी ऑन होते हैं foodpanda पे, तो ये आसानी हो जाती है, बस निकाल लो और निकाल के पकोड़े बना लो। तो ये तो खैर मेरी <laughs> दो तीन दिन पहले से मैंने रख दी थी। ये चने देखे, ये भी तीन पैकेट मैंने बना के रख दिए हैं। चना पुलाव बनाना हो, दही भल्लू में चने डालने हो, चना चाट बनानी हो तो आसानी हो जाती है, बस निकालो और यूज़ कर लो। और ये मैंने इमली की चटनी बना के रखी है और ये तकरीबन जो है ना वो एक पाव इमली से जो है ना ये इमली की चटनी बनाई है। ramzan में दोबारा अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर मैं बनाऊंगी और आपके साथ फिर रेसिपी भी शेयर करूँगी। और ये सारे शामी कबाब मैंने रखे हैं, इनको मैंने बैग्स में नहीं फिल किया, ये ऐसे ही जो है ना मेरा बॉक्स फ्रीज़र में रखा रहता है और मैं उसमें यूज़ करती रहती हूँ। आपस में बिल्कुल भी नहीं है चिपके हुए, सब अलहदा अलहदा। तो ये जनाब सारी मेरी प्रिपरेशन हो गई है। पीछे मैंने ना नेक्स्ट डे चूँकि रोज़ा है तो उसके लिए मैंने दही भी लगा दिया है। तो I hope कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलूँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।